Bc sakhi को बांटी गई है ड्रेस, और ड्रेस है साड़ी। जैसा कि आपने हमारी पिछली दो वीडियो में देखा है कि साड़ी किस कलर की है, किस डिज़ाइन की है। साड़ी बांटी गई 31 मई को। बाकी Bc sakhi जिनको साड़ी नहीं मिली है उनको भी शीघ्र मिल जाएगी। ब्लॉक पर बुलाया जाएगा और वहीं से साड़ियाँ बटेंगी। इसी को लेकर के वीडियो पे कई सारे कमेंट भी आए हैं और कमेंट में हमारे व्यूअर ने पूछा है कि मैम, जिस तरह से Bc sakhi को साड़ी दी गई है, क्या समूह की अन्य नौकरी करने वाली महिलाओं को मिलेगी? क्या समूह सखी को भी साड़ी मिलेगी? क्या समूह में जो बैंक सखी है उसको भी मिलेगी? या समूह में कोई भी प्रकार की जो अन्य महिलाएं काम कर रही हैं उनको भी साड़ी मिलेगी? समूह की हर महिला को साड़ी मिलेगी? इस तरह के कई कमेंट हमारे चैनल पर वीडियो पर आए हैं। तो आप सभी के इन प्रश्नों को देखते हुए मैंने ये वीडियो बनाई है और इस वीडियो में आप लोग समझ पाएंगे कि साड़ी Bc sakhi को क्यों दी गई है और बाकी महिलाओं को कब और कैसे साड़ी मिलेगी, मिलेगी या नहीं मिलेगी, जो भी है। तो आज की वीडियो आपके लिए बड़ी इम्पॉर्टेंट है, ज़रूर देखिए, एंड तक देखिए। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर कर लीजिए। तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। स्वागत करते हैं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। और आज हम आपको बताने वाले हैं कि Bc sakhi को साड़ी मिल गई है, बाकी अन्य महिलाओं को साड़ी कब मिलेगी। देखिए, Bc sakhi के जब फॉर्म आवेदन मांगे गए थे सबसे पहले 2020 में शुरू हुए थे। 2020 में Bc sakhi का जब आवेदन शुरू किया था पहली पहली बार, तभी सरकार ने घोषणा कर दी थी कि Bc sakhi को 4000 रुपये 6 महीने तक मिलेगा मानदेय, उसके बाद नहीं, और बाकी वो कमीशन के तौर पर पैसा कमाएंगी और साथ ही उनको ड्रेस भी मिलेगी जिसका डिज़ाइन रायबरेली निफ्ट तैयार कर रही है। जब डिज़ाइन ओके हो जाएगा तो जो ड्रेस है वो बनने का काम शुरू होगा। तो उस समय डिज़ाइन तैयार करना निफ्ट को दिया गया था। ये पहले ही घोषणा कर दी गई थी कि Bc sakhi को ड्रेस भी दी जाएगी, जो कि ड्रेस अब तैयार होके वितरण की जा रही है। Bc sakhi की जब ट्रेनिंग होती है तो आरसेटी पर भी बैग मिलता था जिसमें हैट और अप्रैल वगैरह ड्रेस वगैरह होता था, जो पहनकर ट्रेनिंग लेती थी तो उनकी एक अलग ही पहचान होती थी। जिस तरह आप स्क्रीन पर हैट लगा के दीदी को देख रहे हैं पहने हुए, लेकिन अब ट्रेनिंग जो दे रहे हैं लास्ट में तो इसमें नहीं दे रहे हैं, ऐसे ही ट्रेनिंग करवा रहे हैं। तो यहाँ पर आपको बता दें कि समूह में अन्य भी नौकरियाँ हैं जो महिलाएं कर रही हैं, जैसे कि विद्युत सखी की नौकरी है, ठीक है। इसके अलावा बैंक सखी की भी नौकरी है, समूह सखी की भी नौकरी है, THR plant में महिलाएं काम कर रही हैं। बहुत सी ऐसे पदों पर समूह के माध्यम से महिलाएं जुड़ गई हैं। आपदा सखी जल्द ही नौकरी आने वाली है, आजीविका सखी, पशु सखी की जॉब है, बाकी बहुत सारे पद हैं, FLCRP है, CRP है, कई सारे पद हैं। समूह में जो भी दीदियां नौकरी पा रही हैं, कर रही हैं, तो ज़रूरी नहीं है कि सभी को साड़ियाँ मिलें, क्योंकि ऐसी कोई घोषणा नहीं की गई है। जिसके लिए सरकार ने बोला था उन्हें साड़ी दी जा रही है, जिनके लिए कोई घोषणा नहीं, कुछ बताया नहीं कि साड़ी देंगे तो वो कैसे दी जाएगी। आगे जो भी सरकार अगर योजना बनाती है, लागू करती है, तो वो अलग बात है, लेकिन समूह सखी को साड़ी देने की कोई बात नहीं कही गई है। FLCRP को नहीं कही गई है, CRP को कही गई है कि नहीं कही गई है, अभी कोई घोषणा नहीं है। फिलहाल तो CRP की भी ड्रेस होती है, वो लोग बाहर जाती हैं समूह बनाने, उनकी ड्रेस होती है, ठीक है। ड्रेस विद्युत सखी की भी हो सकती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं आपदा सखी, आपदा सखी की भी ड्रेस बताई गई है। और साथ ही जो आपका पशु सखी है उसकी भी ड्रेस होती है। बाकी राज्यों में आप देखें तो अन्य राज्यों में पशु सखी की भी ड्रेस है, Bc sakhi की भी ड्रेस है, ठीक है, CRP की भी ड्रेस है, और कई सारी नौकरियां हैं, उनकी ड्रेस है। THR plant में जो लोग जॉब करती हैं महिलाएं, उनकी भी ड्रेस है। जल सखी की भी ड्रेस है बाकी राज्यों में। लेकिन यूपी की बात करें तो अभी यहाँ केवल Bc sakhi को ड्रेस देने की बात कही गई थी, वो पूरा किया गया है। अन्य किसी भी समूह की महिला को ड्रेस देने की बात नहीं कही गई है। तो जैसे ही ड्रेस देने की कोई बात आएगी किसी भी समूह की नौकरी को, तो यहाँ पर हम आपको वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताएंगे, क्योंकि अगर ड्रेस देने की बात लागू होती तो सभी लोग ड्रेस के लिए कहेंगे, फिर तो सामुदायिक शौचालय की केयर टेकर भी कहेगी हमको ड्रेस दो, और भी महिलाएं कहेंगी हमको ड्रेस दो। तो बाकी समूह की किसी महिला को भी ड्रेस देने की बात नहीं कही गई है। आगे ड्रेस देने की कोई सूचना आती है अन्य महिलाओं के लिए तो हम वीडियो के माध्यम से ज़रूर बताएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में ऐसी इंपॉर्टेंट जानकारी के साथ। धन्यवाद।